So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नीट वालों के लिए NEET 2025 को लेके बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे आ चुका है। फॉर्म कब से फिलअप किया जाएगा, एग्जाम कब होगा, इसके अलावा क्या बड़े बदलाव यहाँ पे होने वाले हैं, गवर्नमेंट द्वारा काफ़ी सारे बदलाव यहाँ पे कर दिए गए हैं, तो वो जानना आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। सिलेबस में क्या बदलाव होने वाला है, एग्जाम पैटर्न में क्या बदलाव होने वाला है, फॉर्म में क्या बदलाव रहेगा और जो रूल रेगुलेशन है उसमें क्या बदलाव रहेगा, वो अपडेट यहाँ पे आप देख सकते हो। NEET 2025 नीट यूजी परीक्षा में होगा बड़ा बदलाव, अब लीक नहीं होगा पेपर, अगले साल से बदल जाएंगे एग्जाम सेंटर। और इसी के साथ यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि बदलाव के साथ होगी नीट परीक्षा, अपग्रेड टेक्नोलॉजी सिस्टम देंगे पेपर। जी हाँ बिल्कुल, ये आपने सही सुना। अब इस प्रकार से सिस्टम रहेगा पेपर का, जिसे पहले डिस्ट्रीब्यूट होता था वैसे नहीं होगा अब। और भी चलो मैं आपको जो भी चेंजेस है वो सारे दिखाने वाला हूँ। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, नीट परीक्षा 2025 परीक्षा केंद्रों में हो सकते हैं बदलाव। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहले एग्जाम सेंटर जो गवर्नमेंट प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट होते हैं उन सभी पे होता था, प्राइवेट में भी एग्जाम सेंटर आपके होते थे, लेकिन अब सिर्फ और सिर्फ जो गवर्नमेंट संस्था है, जो सरकारी संस्था है, उन्हीं में आपका एग्जाम सेंटर रहेगा NEET 2025 का। ये बहुत ही बड़ा बदलाव सरकार ने कर दिया है। इसी के साथ दूसरा बड़ा बदलाव है, नए पोर्टल पर साझा होगी शिकायतें। तो ये नया पोर्टल कौन सा है, किस प्रकार से आप शिकायत कर पाओगे, किस प्रकार से आप हेल्प ले पाओगे, इसके ऊपर भी विस्तार से हम डिस्कस करेंगे। इसी के साथ तीसरा जो बड़ा बदलाव है, साइबर सिक्योरिटी के लिए नई योजना। जी हाँ बिल्कुल, अब आपका जो फॉर्म है और आपके जो डॉक्यूमेंट्स है, आपका जो डाटा है बिल्कुल सेफ रहेगा, कोई भी लीक नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी एनटीए ने लगा दी है। तो अब किस प्रकार से बेनिफिट आपको मिलेगा साइबर सिक्योरिटी का, उसके ऊपर भी विस्तार से चर्चा हम करेंगे। इसके अलावा अगला जो बड़ा बदलाव है वो ये है कि दो एजेंसी के साथ, यहाँ पर देखो आप, दो एजेंसी के द्वारा आयोजित हो सकती है परीक्षा। पहले तो एक ही एजेंसी करती थी, लेकिन अब दो एजेंसी के साथ हो सकती है। तो ये भी बड़ा बदलाव यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
और अगला बड़ा बदलाव है, शिक्षकों की होगी काउंसलिंग। अब यहाँ पे एनटीए अभ्यर्थियों परीक्षा केंद्र के कर्मी शिक्षकों की काउंसलिंग करवाएगा। मतलब एनटीए इस बार है ना, स्टूडेंट के साथ साथ टीचर्स को भी नहीं बख्शेगा, क्योंकि एनटीए के साथ एक बार हो गया मामला पेपर लीक का, काफ़ी ज़्यादा समस्या से गुजरना पड़ा एनटीए को। इस बार आपने देखा होगा मामला सुप्रीम कोर्ट तक चला गया था, तो इसीलिए इतने स्ट्रिक्ट रूल ये एनटीए बना रहा है। तो चलिए वन बाय वन करके देख लेते हैं सभी को। और इस बार जो फॉर्म है वो कब से आपको भरना है और नीट का जो एग्जाम है 2025 में वो कब होने वाला है, वो यहाँ पे सबसे पहले जान लेते हैं। तो जैसा कि मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एग्जाम को लेके अपडेट आ चुका है। साल 2025 में नीट यूजी परीक्षा मई के पहले हफ्ते में होगी। ये चाहो तो आप नोट डाउन कर सकते हो। मई के पहले हफ्ते में आपका एग्जाम होगा 2025 का। आप बोलेंगे सर फॉर्म कब फिलअप किया जाएगा? तो देखो फॉर्म आपका बहुत ही जल्द लेगा एनटीए इस बार, क्योंकि काफ़ी सारे काम एनटीए को करने हैं, इसलिए आपके फॉर्म लास्ट दिसंबर, जी हाँ बिल्कुल लास्ट दिसंबर तक आने के बहुत ही ज़्यादा चांस है, क्योंकि काफ़ी सारा लंबा प्रोसेस होता है। फॉर्म भरने के बाद उनको रिजेक्शन, जिनको कुछ मिस्टेक या उनको यहाँ पे छटनी करना है ना, फिल्टर करना, बहुत ज़्यादा काम होते हैं, वेरीफाई करना, तो ये काम जल्द शुरू कर देगा एनटीए फॉर्म का, तो दिसंबर के लास्ट तक। नीट यूजी 2025 परीक्षा से जुड़े सभी update exam N T A dot A C dot in की वेबसाइट पर मिलेंगे इस बार भी, ठीक है। और यहाँ पे देखो आप कि नीट यूजी 2024 परीक्षा ने कोचिंग संस्थानों से लेकर एनटीए तक कई विभागों पर बड़े सवाल खड़े किए थे, सही बात है। तो इस बार कुछ डिफरेंट करने वाला है एनटीए। अब यहाँ पे देखो अपग्रेड टेक्नोलॉजी सिस्टम, जी हाँ बिल्कुल। अब ये क्या है और एनटीए इसको क्यों ला रहा है? तो देखो यहाँ पे नीट 2025 महत्वपूर्ण बदलाव के साथ सामने आ रही है। इस एग्जाम का उद्देश्य परीक्षा की सत्यनिष्ठा और विश्वसनीयता को बनाए रखना है। कैंडिडेट को पेपर लीक संबंधी कोई नुकसान न उठाना पड़े, इसके लिए यहाँ पे एनटीए ये सब बदलाव कर रहा है। अब यहाँ पे देखो परीक्षा केंद्रों का क्या सिनेरियो रहेगा वो देखो। सबसे पहले तो आप नीट परीक्षा 2025 के लिए एनटीए नई योजना बना रहा है। 2025 में होने वाला जो आपका एग्जाम है और जो एग्जाम सेंटर है, जो परीक्षा केंद्र है, उनमें क्या बदलाव होने वाला है। रिपोर्ट के अनुसार नए नियम के तहत अब नीट परीक्षा के लिए सरकारी संस्था में परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे और सभी केंद्रों पे सीसीटीवी से कड़ी निगरानी रखी जाएगी। स्टूडेंट की आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस के लिए भी नई अपडेट टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाएगा, जिसको आप बोल सकते हो थंब इंप्रेशन आपका लिया जाएगा, फिंगरप्रिंट आपका लिया जाएगा कि कैंडिडेट तो वही है ना, कोई दूसरा तो नहीं आएगा यहाँ पे एग्जाम देने। तो ये होती है टेक्नोलॉजी बायो, यहाँ पे आपको बायोमेट्रिक वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस बार एनटीए ये करने वाला है, क्योंकि आपने देखा होगा कि 2024 में काफ़ी सारे पकड़े गए थे ऐसे केस, एक ही जगह दूसरा एग्जाम देने जा रहा है, इसके बदले में वो, ये गलत है। इसीलिए यहाँ पे बायोमेट्रिक वाला सिस्टम लागू होगा 2025 में, क्योंकि यहाँ पे एनटीए ने साफ-साफ बोल दिया कि पेपर लीक संबंधी किसी भी रिस्क, ये जो रिस्क रहेगा इससे बचा जा सकता है, साइबर सिक्योरिटी भी रहेगी। तो ये प्लानिंग अभी एनटीए कर रहा है और मैं तो कहता हूँ बहुत ही जल्द इसको लागू भी कर देगा। और इसी के साथ नया पोर्टल बनाया जाएगा कंप्लेन करने के लिए। NEET 2025 की परीक्षा में सिक्योरिटी सिस्टम हाई लेवल का होगा, बिल्कुल होगा। देखो सिक्योरिटी सिस्टम, इसके लिए एजेंसी कई तरह के जो पुख्ता कदम है उठा रही है। आगामी वर्ष की नई अपग्रेड सिक्योरिटी सिस्टम के मध्य संचालित की जाएगी। पेपर लीक संबंधी कोई गड़बड़ी होने पर एजेंसी को सूचना मिल जाएगी। तमाम सिक्योरिटी लेस होने के बावजूद यहाँ पे सिस्टम में यदि कोई चूक होती है तो ऐसे में पेपर लीक या नकल जैसी प्रतिक्रिया फिर से हो सकती है, तो अभ्यर्थी को नए पोर्टल पर शिकायत दर्ज करने का मौका मिल जाएगा। इसके लिए अलग से हेल्पलाइन नंबर जारी किया जाएगा, काफ़ी सारे हेल्पलाइन नंबर रहेंगे, उन पे शिकायत दर्ज आप कर पाओगे। अब यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी ये क्या है, इसको देखो आप। तो देखो एनटीए ने परीक्षा सुरक्षा को दृष्टिकोण में रखते हुए अभ्यर्थियों, एग्जाम सेंटरों के स्टाफ और शिक्षकों की काउंसलिंग की प्रक्रिया भी संचालित करेगा, तीनों की, चाहे वो अभ्यर्थी हो, चाहे वो एग्जाम सेंटर के स्टाफ हो, शिक्षक हो, ये सभी के लिए लागू होगा। अब इसी के साथ यहाँ पे देखो आप, दो एजेंसी के द्वारा आयोजित हो सकती है परीक्षा। पहले तो आपका बस एनटीए करवाता था, लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि NEET 2025 के लिए दो स्तरीय प्रणाली को प्रस्तुत करने के बाद में चर्चा हो रही है। यह बदलाव चयन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करने और नकल की संभावना को कम करने के लिए हो रहा है। इसके अतिरिक्त परीक्षा की सुरक्षा को दृष्टिकोण में रखते हुए दो आयोजकों को शामिल किया जाएगा, यानी कि बंटवारा हो जाएगा अलग-अलग। तो ऐसे में क्या है, अभी देखो आप, इस बार तो एनटीए ने संभाला था पूरा का पूरा जिम्मा चौबीस पच्चीस लाख विद्यार्थियों का, लेकिन जब दो एजेंसी हो जाएगी तो हाफ हाफ कर लेंगे ये, तो उन पर निगरानी रखना ईजिली होता है। तो ये नियम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर देखो इस प्रकार के केसेस नहीं देखने ना तो विद्यार्थियों को, ना एनटीए को, ना शिक्षकों को, तो यही रूल अप्लाई करना बनता है।
इसी के साथ ही विद्यार्थियों के साथ कोई धोखा ना हो, इसके लिए एनटीए ने एक डिजी लॉकर सुविधा दी है प्लेटफॉर्म, जिसमें आपके डॉक्यूमेंट्स सेफ रहेंगे। यानी कि आप अपना रिकॉर्ड एनटीए की वेबसाइट पे जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप देख पाओगे। काफ़ी बार क्या होता है कि जैसे मान लो एनटीए ने आपका एडमिट कार्ड जारी किया, ठीक है, तो वो एडमिट कार्ड कुछ दिनों बाद वो लिंक हट जाता है, है ना। जैसे मान लो कि विद्यार्थी को एक महीने बाद नीड है एडमिट कार्ड की, क्योंकि जब सिलेक्शन होता है तो ज़रूरत पड़ती है, लेकिन काफ़ी सारे विद्यार्थी क्या करते हैं, एग्ज़ाम देने के बाद फेंक देते हैं। तो अब अगर आप फेंक भी देते हो तो ये जो डिजी लॉकर है ना, यहाँ पे सेफ रहेगा आपका एडमिट कार्ड और बाकी के डॉक्यूमेंट्स भी, तो वहाँ से आप ले पाओगे और सीट को डाउनलोड कर पाओगे। नेशनल टेस्ट एजेंसी ने उम्मीदवारों का डाटा उमंग और यहाँ पे डिजी लॉकर प्लेटफॉर्म पे अपलोड करने का निर्णय लिया है। तो अच्छा बदलाव है देखो, और फॉर्म आपके दिसंबर के लास्ट मंथ में आने वाले हैं। एग्ज़ाम वही आपका मई के फर्स्ट वीक में होने वाला है। तो चैनल अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है, बेल आइकन पे प्रेस कर लिया है, तो बहुत ही जल्द आपको फॉर्म भी इसी चैनल पे देखने को मिल जाएगा।